तो हाँ जी, क्या हाल चाल। तो भाई आज मैं करने वाला हूं दो smartphone के बीच कंपैरिजन, और ये दोनों ही smartphone भाई साहब एक ही घराने से बिलोंग करती है, यानी कि एक ही खानदान से आती है। जी हाँ, पहला smartphone का नाम है Vivo T3 Ultra, जिसकी स्टार्टिंग प्राइस है थर्टी टू थाउजेंड रुपीज। बट इसी को टक्कर देने के लिए इसी के घराने से ही आती है, भी हाल ही में लॉन्च हुई है, नाम है Vivo V40। जी हाँ, इसकी स्टार्टिंग प्राइस है थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज। तो देखी जाए तीन हजार रुपए का सिर्फ अंतर है, यानी कि तीन हजार रुपए ले एक्स्ट्रा लगाकर Vivo V40 की तरफ जाना सही रहेगा या फिर तीन हजार रुपए बचा के Vivo T3 Ultra की तरफ जाना सही रहेगा। इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आज मैं लेकर आया हूं आपके सामने ये comparison video. I am damn sure कि आप में से कुछ लोग तो होंगे कंफ्यूज, है ना? बताना जरूर कि कंफ्यूजन है कि नहीं। और ये भी बता, बता देना कि आप सब जो वीडियो देख रहे हैं हमारी, क्या सर्च करके देखा है या आप हमारे फैमिली से पहले से जुड़े हैं, यानी कि हमारे सब्सक्राइबर पहले से हैं, या फिर क्या किसी ने शेयर किया है, बताना कमेंट करके, तो जानना चाहता हूं। इसीलिए अभी कुछ लेजेंडरी कमेंट करते हैं, जान के क्या फायदा। तो बता दूं, मैं बहुत जल्द ही ना मीटअप रखने वाला हूं, तो इसे जानना चाहता हूं कि किस शहर से, मतलब किस सिटी से बहुत ज्यादा लोग देख रहे हैं, तो वहीं पर मैं मीटअप करने की कोशिश करूंगा। इसीलिए मैं पूछ रहा हूं, तो सब मैं एक शॉर्ट लिस्ट कर रहा हूं उस शहर का नाम, सिटी का नाम, जहां पर ज्यादा लोग देख रहे हैं, तो वहां पर उम्मीद है कि थोड़ा जाऊंगा तो सही लगेगा। और कुछ दिन के फिर बाद मैं दिल्ली में भी ये करने वाला हूं मीटअप, तो भाई कमेंट करके जरूर बताना कि कहां से आप बिलोंग करते हो, कैसे वीडियो को देख रहे हैं। खैर चलिए, आज की इस कंफ्यूजन को दूर करने वाला हूं कि Vivo T3 Ultra बेस्ट है या फिर Vivo V40 बेस्ट है। उससे पहले अपना एक टारगेट है, जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए फ्री होती है, मुझे थोड़ी सी बेनिफिट मिलती है। खैर, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट अनूप, आप देख रहे खुद का टेक चैनल Techno Anoop, क्योंकि आप हैं तभी तो मैं हूं। तो हाँ जी, चलिए देखते हैं कि आज के इस वीडियो में अपने ही घराने से बिलोंग करने वाली दोनों smartphone से बाजी कौन मारती है। चलिए शुरुआत करते हैं बिल्ड क्वालिटी से। दोस्तों बात करें बिल्ड क्वालिटी की ना, तो दोनों ही भाई साहब एक ही घराने से बिलोंग करती है, तो यहां भेदभाव कैसे कर सकती है? तो एग्जैक्ट सेम बिल्ड क्वालिटी है। जी हाँ, ग्लास का बैक है, प्लास्टिक फ्रेम, ग्लास फ्रंट देखने को मिलेगा, लेकिन फ्रंट में किस चीज की प्रोटेक्शन है, तो यहां भी भेदभाव नहीं किया गया है, दोनों में एग्जैक्ट सेम है, शॉर्ट सेंसेशन अल्फा ग्लास का प्रोटेक्शन। लेकिन बात करें वेट और थिकनेस की, तो इस यहां वेट में थोड़ा सा डिफरेंट है, केवल दो ग्राम का। जी हां, Vivo T3 Ultra की वेट है 192 ग्राम, तो Vivo V40 वेट इसका वेट है 190 ग्राम, लेकिन दोनों की थिकनेस एग्जैक्ट सेम है 7.6 mm, साथ ही I P sixty eight की रेटिंग दोनों में देखने को मिलती है। तो यहां पर भेदभाव नहीं किया, वेट का अंतर है, दो ग्राम। और दो ग्राम कहां पर है वो बताऊंगा, क्यों कम है क्यों ज्यादा है सब बताने वाला हूं। लेकिन सवाल है कि दिखने में कैसा होने वाला अपने ही घराने में से एक छोटा भाई बड़ा भाई सुंदर कौन है। चलिए बात करते हैं design की। दोस्तों design की बात करें तो दोनों भाइयों में कोई अंतर नहीं है। जी हां, दोनों में आपको मिलेंगे डुअल कैमरा की हाउसिंग एलईडी फ्लैश के साथ, और दोनों की अपनी ब्रांडिंग एक ही घराने से, तो वीवो की ब्रांडिंग मिल जाती है। फ्रंट साइड की बात करें तो सेंटर पंच होल के साथ आपको कर्व display देखने को मिलती है। दोनों में भाई साहब 90% के आसपास बॉडी टू रेशियो यानी कि चीन्स और पेजल्स पतली होने वाली हैं, कोई भी डिफरेंट नहीं है, दोनों में कंटेंट कंज्यूम करने में मजा आने वाला है। लेकिन बात करें कलर्स की तो यहां पर थोड़ा सा भेदभाव किया गया है। Vivo T3 Ultra केवल दो ही कलर्स में अवेलेबल है, ल्यूनर ग्रे एक फॉरेस्ट ग्रीन कलर। लेकिन देखा जाए आपको Vivo V40 में मल्टीपल कलर अवेलेबल है, सिल्वर है, पर्पल है, white, blue, sun glow, peach colour देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर कलर्स के ऑप्शंस अच्छे मिल जाते हैं। लेकिन सवाल है कि दोनों ही भाइयों में कंटेंट कंज्यूम किया जाए बेस्ट कौन सा है। चलिए बात करते हैं display की। दोस्तों display की बात करें ना तो भाई दोनों भाई हैं, इसमें कैसे डिफरेंट रह सकता है। अभी तक तो दोनों में कोई भेदभाव नहीं है, तो यहां भी भेदभाव नहीं किया गया, दोनों में एग्जैक्ट सेम display है। 6.78 इंच की 1.5 के 10 बिट का एमोलेड पैनल, 2800 इंटू 1260 पिक्सल की स्क्रीन रेजोल्यूशन, 20:1 का स्पेक रेशियो, 453 पीपीआई की पिक्सल डेंसिटी, 4500 निट्स की पीक ब्राइटनेस, 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट, 300 हर्ट्ज की touch sampling rate, HDR 10 plus, Widevine L1 सब सपोर्ट मिल जाते हैं। यानी कि आप कंटेंट कंज्यूम करेंगे एग्जैक्ट सेम नजर आता है दोनों में ही, कलर्स अच्छे मिल जाते हैं, एचडीआर कंटेंट रगड़ के देख सकते हैं अमेजन यूट्यूब पर, ब्राइटनेस अच्छी है, इंडोर ऑडियो की विजिबिलिटी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, refresh rate, touch sampling combination शानदार है, सोशल मीडिया पेज स्क्रॉल करें, गेमिंग करने में मजा आने वाला है। लेकिन सवाल है भाई साहब, दोनों ही भाइयों में क्या यहां भी भेदभाव नहीं किया, यानी कि दिमाग कौन सा यूज किया गया, प्रोसेसर कौन सा यूज किया गया है। चलिए बात करते हैं performance की। दोस्तों performance की बात करना तो यहां पर भेदभाव किया गया। जी हां, यही तो मेन खेला है। देखिए Vivo T3 Ultra को शक्ति देती है मीडियाटेक के तरफ से डायमेंसिटी 9200 प्लस प्रोसेसर, दमदार प्रोसेसर भाई साहब, कोई खराब प्रोसेसर नहीं, शानदार है। 4 नैनोमीटर के फैब्रिक से बनाया गया है, एनर्जी एफिशिएंसी अच्छी है, हीटिंग उसे काफी कम देखने को मिला है भाई साहब। वाकई में यहां पर वीवो ने कमाल किया है, मतलब ऑप्टिमाइजेशन इतनी अच्छी कर रखी है, गेमिंग वेमिंग करने में भी हीटिंग ऐसा देखने को नहीं मिला है यहाँ पर, जो कि नॉर्मली देखने को मिलता है, यहाँ देखने को नहीं मिला है। वीवो ने अच्छा काम किया है, अपने भाइयों में कैसे फर्क कर सकता है, यहाँ पर अच्छा काम, जो कमी थी वो कमी पूरी कर दी है। थर्मल मैनेजमेंट का सपोर्ट अच्छा खासा यूज किया गया है, कितना पावरफुल है। चलिए नजर डालते हैं इसके रोश यहाँ मिलता है वन कॉर्टेक्स एक्स थ्री जो कि three point three five gigahertz clock किया गया है, three Cortex A seven one five जो कि थ्री गीगा हर्ट्ज क्लॉक किया गया है, वहीं four Cortex A five one zero जो कि टू गीगा हर्ट्ज क्लॉक किया गया है। तो performance तो भाई साहब सुपर से ऊपर वाला performance है, शानदार है, दमदार है। सवाल है गेमिंग के लिए, तो गेमिंग में आराम से कर सकते हैं। सिक्सटी एफ पी एस यहाँ मिलता है। Immortalis G seven one five M C eleven G P साथ L P D D F five X RAM, U F S four point zero वाला स्टोरेज देखने को मिल जाती है। दमदार है भाई साहब। रीड राइट की सबको ऑसम मिलेगी, बट खेला है इसकी base variant U F S three point one support करती है और इसके हायर वेरिएंट से केवल फोर पॉइंट जीरो सपोर्ट करती है। एट फाइव जी बैंड के साथ कॉल ड्रॉप की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। रही बात ऑन रोड स्कोर, तो fourteen lakh forty five thousand के आसपास देखने को मिली, यानी कि बम्पर है भाई साहब। गेमिंग गेमिंग करके देखा भी गया, अभी आगे दिखाऊंगा आपको मैं वो वीडियो दिखाऊंगा गेमिंग करता हुआ, शानदार है। लेकिन सवाल है कि Vivo V40 को शक्ति देती है क्वालकॉम से स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री प्रोसेसर। अब यही तो खेला किया गया है। अब आपको बताऊंगा कि मतलब वीवो वाले क्या सोच के मतलब गलती से t3 ultra को लॉन्च कर दिया गया है या फिर जानबूझ के किया गया है, समझ में आ जाएगा आपको। सेवन जेन थ्री भी प्रोसेसर खराब नहीं है, बट प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखेंगे तो भाई इतना जस्टिफाइड नहीं करती मेरे हिसाब से। फोर नैनोमीटर का फैब्रिकेशन बनाया गया है, एनर्जी एफिशिएंसी अच्छी रहती है। यहाँ भी भाई वीवो है तो थर्मल मैनेजमेंट का सपोर्ट अच्छा यूज किया गया है, हीट चांसेस बहुत कम देखने को मिला है, कितना पावरफुल है। चलिए नजर से रॉस में यहाँ मिलता है four Cortex A seven one five जो कि two point six three gigahertz का क्लॉक किया गया है, वही four Cortex A five one zero जो कि वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज का क्लॉक किया गया है। तो performance यहाँ भी अच्छी मिलती है, बट प्राइस पॉइंट के साथ देखा जाए उतना सही नहीं है। t3 ultra बेस्ट है, गेमिंग आप फोर सिक्सटी पे कर सकते हैं, मिलता है एड्रीनो सेवन ट्वेंटी जी पी साथ ही L P D D R four X RAM, U F S two point two वाला स्टोरेज देखने को मिलती है, यानी कि डिसेंट स्टोरेज मिलती है रेट की। अब इतना महंगा आप खर्च करेंगे, पैसा देंगे, आपको यू एफ एस टू पॉइंट टू ही मिलती है और तीन हजार रुपये बचा के आपको थ्री पॉइंट वन मिल जाती है। बताऊंगा आगे एट फाइव जी यहाँ भी देखने को मिलती है, बट ऑन टू स्कोर की तो एट लाख थर्टी वन थाउजेंड, मतलब कि बहुत ही मतलब आधा है भाई साहब देखा जाए तो इतना कोई खास नहीं है। यदि कंपेयर करेंगे गेमिंग में करके देखा गया है तो गेमिंग में अच्छा आपको t3 ultra ही सपोर्ट देखने को मिला है। बैकअप बैटरी के जो है, जो ड्रॉप बैटरी भी आपको अच्छी मिली यहाँ पर है, लॉन्ग टर्म चला भी है, फ्रेम रेट यहाँ पर ड्रॉप होते हुए नहीं दिखा है। दोनों ही सब काम अच्छा किया, लेकिन उतना खास Vivo V40 नहीं कर पाई जितना t3 ultra बेस्ट किया गया है। अब सवाल है कि इमेज कैप्चर करेंगे, वीडियो रिकॉर्ड करेंगे, सेल्फी लेंगे, इस मामले में बाजी कौन मारती है, दोनों भाइयों में आगे कौन निकलता है। चलिए बात करते हैं कैमरा की। दोस्तों कैमरा की बात करना तो यहां पे थोड़ा सा फर्क तो है, क्योंकि देखिए Vivo T3 Ultra और Vivo 40 दोनों मिलते हैं 50 मेगापिक्सल के मेन सेंसर OIS सपोर्ट के साथ। Sony IMX 921 सेंसर मिलता है Vivo T3 Ultra में, वहीं Vivo V40 मिलता है Sony Lytia 600 सेंसर। t3 Ultra मिलता है 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens Sony IMX three double five sensor, but Vivo V40 मिलता है 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, जहां से फोर को sixty F S ten eighty one twenty record कर सकते हैं। अब देख के तो लग रहा होगा भाई साहब 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है तो Vivo 40 में कैमरा अच्छा काम करेगा। भाई साहब कैमरा तो अच्छा दिया गया है, लेकिन उसको हैंडल करने के लिए बैकएंड में जो प्रोसेसर वो है ही नहीं था खास। मतलब जो 90 टू 100 प्लस दिया गया t3 ultra में, वो चीज यहाँ प्रोवाइड किया होता तो भाई साहब जबरदस्त क्वालिटी निकाल के दे देता। लेकिन देखूं, देखूंगा अभी मैं यहाँ पर आपको बताऊं तो t3 ultra का कैमरा भी सही है, खराब नहीं है, इससे थोड़ा सा बेहतर है। लेकिन वही चीज है कि प्रोसेसर तो यहाँ दिया गया है, कैमरा में थोड़ा सा कंजूसी कर दिया गया। यहाँ पर कैमरा अच्छा दिया जा सकता था, अल्ट्रा वाइड कैमरा और अच्छा किया जा सकता है। ऐसे कैमरा खराब नहीं है t3 ultra का, कैमरा बेस्ट है। Vivo V40 से कंपेयर करेंगे तो शानदार कैमरा क्वालिटी दे देता है। लेकिन यहाँ पर खूबसूरत चेहरे खूबसूरत रील्स आने के लिए दोनों में मिलते हैं 50 मेगापिक्सल के सेल्फी कैमरा से 4K 1080 60 रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो सेल्फी के मामले में दोनों एग्जैक्ट सेम है, बट रियर के मामले में t3 ultra मुझे अच्छा लगा, मेरा ये ओपिनियन बता रहा हूँ, अच्छा लगा है, डेप्थ अच्छा है, स्किन टोन अच्छी आई है, V40 भी अच्छी आती है, कोई खराब नहीं है, लेकिन उसे थोड़ा सा अच्छा है क्योंकि Sony M S nine two one sensor है, थोड़ा सा बेस्ट यहाँ पर है। अब सवाल है कि दोनों ही smartphone को जान फूकने के लिए कितना एमएच की बैटरी मिलेगी। चलिए बात करते हैं बैटरी की। दोस्तों बैटरी की बात करें तो दोनों भाइयों में यहाँ कोई फर्क है ही नहीं, दोनों में एग्जैक्ट सेम है। 5500 mAh की बैटरी, 80 वॉट की चार्जिंग सपोर्ट चार्जर बॉक्स में देखने को मिल जाती है। बैकअप शानदार निकाल के देता है, डिपेंड करता है कैसे यूज करते हैं। लेकिन अब बात करें सेंसर सिक्योरिटी प्राइवेसी की, भाई साहब दोनों में मिलते हैं under display fingerprint sensor, face का ऑप्शन डेफिनेटली मिलता है, सेंसर में साइज सेंसर मिलता है, एक्सेलेरोमीटर, जायरोस्कोप, प्रॉक्सिमिटी, फलाना ढिकाना, चटर पुटर, एनएफसी, ये, ये मिलता है आपको, क्या बोलते हैं, यूसी टाइप सी पोर्ट मिल जाता है, डुअल स्टूडियो स्पीकर देखने को मिलता है, बट अनफॉर्चुनेटली ना कोई 3.5 mm ऑडियो जैक, ना ही कोई कार्ड स्लॉट देखने को मिलती है। लेकिन अब बात करें इसके सॉफ्टवेयर की, तो यहां भी दोनों में कोई फर्क नहीं है, दोनों मिलते हैं लेटेस्ट एंड्रॉइड 14 के ऊपर out of the fun touch OS 14 मिलता है, बट कहां फर्क है अपडेट साइकिल में। Vivo T3 Ultra में केवल 2 साल का एंड्रॉइड है, 3 साल का सिक्योरिटी पैच अपडेट है, बट Vivo V40 में मिलता है 3 साल के एंड्रॉइड, 4 साल के सिक्योरिटी पैच अपडेट के साथ। इसी लगता हमें तीन हजार रुपए एक्स्ट्रा चार्ज ले रही है यहाँ पर, क्योंकि 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड यहाँ प्रोवाइड कर दिया गया है नंबर खातिर, और यहाँ पे एक एक साल एक्स्ट्रा कर दिया है अपडेट साइकिल में। समझ में आता है क्या करते हैं, एक ही घराने से है, इतना भेदभाव क्यों? लेकिन सवाल है कि वेरिएंस ऑफ प्राइस क्या होगी, क्या अभी लेना सही रहेगा, जो सेल आ रहा उस पर लेना सही रहेगा, सब बताने वाले हैं। अपना एक टारगेट है, जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए, केवल 200 टारगेट है, पहुंचाइए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड और फैमिली साथ, चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कीजिए, क्योंकि आपके फ्री में थोड़ी सी बेनिफिट मिल जाती है। खैर चलिए बात करते हैं वेरिएंट्स और प्राइस की। दोस्तों बात करें वेरिएंट्स और प्राइस की ना, तो Vivo T3 Ultra केवल 3 वेरिएंट्स में अवेलेबल है, eight plus one twenty eight, thirty one triple nine, eight plus two fifty six, thirty three triple nine, twelve plus two fifty six, thirty five triple nine. इसकी सेल शुरू हो चुकी है। एच डी एफ सी बैंक का कार्ड तीन हजार रुपये एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाता है, पुराने smartphone एक्सचेंज करेंगे उस पर भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। लेकिन बात करें Vivo V40 की, तो ये भी 3 वेरिएंट्स में ही अवेलेबल है, eight plus one twenty eight, thirty four triple nine, eight plus two fifty six, thirty six triple nine, twelve plus five hundred twelve, forty one triple nine. लेकिन सवाल है कि जाना किसके तरफ सही रहेगा, क्या तीन हजार रुपया बचाना चाहिए कि लगाना चाहिए?
चलिए बात करते हैं कंक्लूजन की। दोस्तों कंक्लूजन की बात करें ना, देखिए बिल्ड क्वालिटी, design, display देखा जाए दोनों एग्जैक्ट सेम है, बैटरी इवेंट और ओएस भी यहां पर दोनों सेम है, बट अंतर कहां है, performance camera T3 Ultra best है। तो मेरा यह मानना है, आपको मैं, मैं ये कहूंगा कि अभी आप वेट कर लीजिए, अभी परचेस मत करिए। 27 सितंबर से सेल शुरू होगी दोनों की अमेजन और फ्लिपकार्ट में, वहां पर जाके आप परचेस करना। Vivo T3 Ultra best है। मुझसे पूछोगे तो भाई साहब मैं Vivo T3 Ultra को ही परचेस करूंगा, लेकिन सेल के वक्त, क्योंकि उसकी प्राइस और ड्रॉप होने वाली है, उतना खास नहीं लेकिन होगी, आपको अच्छा खासा कैशबैक मिल भी जाएगा। तो मेरा ये ओपिनियन है कि Vivo T3 Ultra ना आपके लिए बेस्ट है। ये दोनों smartphone पे ही देख रहे हैं तो Vivo T3 Ultra best है। बाकी आपसे मैं पूछना चाहूंगा कि आपके हिसाब से कौन सा बेस्ट है, Vivo T3 Ultra या फिर Vivo V40? बताएं कमेंट करके, कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि आप कमेंट करेंगे ना तो पहला क्या है कि आपको मोटिवेशन मिलेगा पैसे कमाने के, और दूसरे जो व्यूअर जो आते हैं उनको भी हेल्प मिल जाता है, एक उनको भी ओपिनियन मिल जाता है कि हाँ भाई कि ये लेना चाहिए, तो सर हेल्प मिल जाता है, उनको भी अपना भी ओपिनियन शेयर कर सकते हैं। अच्छा वाला ओपिनियन शेयर कीजिए ताकि मुझे भी अच्छा लगे कि हाँ भाई आप लोगों के पास थोड़ा सा दिमाग भी है, हेल्प कर रहे हैं लोगों का, लोगों का हेल्प कीजिए, और क्या कोई ना कोई आपका भी हेल्प करेगा, जैसे मैं कर रहा हूँ आपका हेल्प। तो भाई कमेंट करिए, क्योंकि कमेंट करेंगे पैसे कमाएंगे। Monday to Saturday even Sunday वाले वीडियो में कमेंट करते हैं तो संडे वाले ही वीडियो में ही आपको रैंडमली कमेंट सेलेक्ट करके विनर का नाम अनाउंस होता है, प्राइस मनी क्या होती है, कैसे क्लेम करना, सब बताया जाता है। इसलिए कहता हूं कमेंट करिए, लाइक करिए, 200 लाख का टारगेट है, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।